हमने हमेशा सुना है कि समय को बर्बाद नहीं करना चाहिए, क्योंकि एक बार वह समय चला जाता है तो वापस लौटकर नहीं आता। समय का चक्का बहुत ही बलवान होता है। हमारी हार जीत सिर्फ इस पर ही निर्भर नहीं करती, बल्कि सुख, दुख, खुशी, लाभ, हानि, मृत्यु भी इसी समय पर निर्भर करता है। यह सब जीवन का हिस्सा है। अगर आपका समय अच्छा चल रहा होता है तो आपके जीवन में खुशियां आती है और बुरा तो जीवन में दुख आता है। हिंदू धर्म ग्रंथों में भी समय का वर्णन किया गया है कि जब समय का चक्र बदलता है तो राजा रंक बन जाता है और रंक राजा बन जाता है। लेकिन यह बात हमें कैसे पता चलेगी कि हमारे समय का चक्र कैसा चल रहा है? यह सवाल आपके सबके मन में भी आता होगा कि आपके जीवन में खुशियां कब आएंगी और संकट कब जाएंगे। नमस्कार मित्रों, आपका Gyan Villa यूट्यूब चैनल में स्वागत है। हिंदू धर्म ग्रंथों के कथा के अनुसार इस संकेत के बारे में भगवान श्री Krishna ने खुद नारद मुनि को बताया था। जब नारद मुनि जी बैकुंठ धाम पहुंचे थे तब वहां भगवान विष्णु से मिलने आए थे। तब उन्होंने उनसे इन संकेतों के बारे में पूछा था, जिस पर नारायण ने उन्हें बताते हुए कहा था कि वह इंसान के समय का चक्र परिवर्तित होने से पहले जानवरों, बच्चों, भक्तों और पक्षियों के माध्यम से ऐसे संकेत भेजते हैं जिससे वह आने वाले दुख हो या सुख, इन सब के बारे में जान पाए। बस उन्हें इन संकेतों को समझने की आवश्यकता होती है, लेकिन जो अज्ञानी होता है वह इन संकेतों को देखते हुए भी आने वाले समय के बारे में नहीं जान पाता। आज हम आपको इस वीडियो के जरिए ऐसे ही संकेतों के बारे में बताएंगे जिससे आपको पता चल सकता है कि आपके जीवन में अच्छा वक्त कब आने वाला है। इन संकेतों की मदद से आप अपने जीवन में बदलाव भी ला पाएंगे। तो मित्रों, अच्छे समय का सबसे पहला संकेत यह है कि जब बिल्ली आपके घर के प्रांगण में बच्चे को जन्म दे, घर के द्वार पर गाय माता बार बार कुछ खाने के बहाने दस्तक दे, या फिर पक्षी आपके घर में अपना ही डेरा बनाए और चहकते रहे, बंदर आपके घर में खाने की चीजें खुद उठाकर ले जाए, तब भी संकेतों के माध्यम से आपको समझ जाना चाहिए कि आपका आने वाला समय बहुत ही बहादुर और बलवान होने वाला है, जिससे कि आप अपने जीवन में नई ऊंचाइयां छुएंगे। दूसरा संकेत, जब आपकी आंखें सुबह के मुहूर्त के समय यानी कि चार चौबीस बजे से पाँच बारह बजे के बीच खुलती है और आपको ईश्वर का स्मरण होता है, या आपको ऐसा लगता है कि कोई आगे किसी दिशा की तरफ ले जाना चाह रहा है, तो समझ जाना चाहिए कि आगे आने वाले समय में आपके द्वार में खुशियां लाने वाले हैं और आप कामयाबी की ओर बढ़ने वाले हैं। तीसरा संकेत, छोटे बच्चों को हमेशा भगवान का रूप कहा जाता है, इसीलिए ऐसा माना जाता है कि अगर छोटे बच्चे बिन बुलाए बार-बार आपके घर आकर खेलें या फिर आपको देखकर मुस्कुराएं तो यह संकेत यह दर्शाता है कि आपके जीवन में नई खुशियां आने वाली हैं और आप नए रिश्तों से जुड़ने वाले हैं। इसीलिए कभी अगर आपके घर में कोई बच्चा भी आता है तो उसे कभी भगाए नहीं, बल्कि उसका स्वागत करें और उसकी पसंदीदा चीज उसे खाने को जरूर दें।
चौथा संकेत, जब कई समय से चल रहे खर्चे की समस्या कम होने लगे, आने वाले संकट अपने आप टलने लगे और धन के अलग अलग स्रोत खुलने लग जाएं, तो इसे समझ जाना चाहिए कि आपके बुरे वक्त के बादल हटने वाले हैं और स्वयं आपके घर में लक्ष्मी वास करने वाली है और धन आपके घर में टिकने वाला है। पांचवा संकेत, अगर कोई व्यक्ति कई बार बिना किसी कारण खुश या प्रसन्न दिखाई देने लगता है और चेहरा मुस्कान से भरा रहता है तो समझ जाना चाहिए कि अच्छा संकेत है, क्योंकि हमारे अंदर ईश्वर वास करते हैं, इसीलिए मन प्रसन्न रहना शुभ संकेत माना जाता है। इसके अलावा जब आप अपने गुस्से को रोककर उस पर जीत हासिल कर लेते हैं तो यह आपको दर्शाता है कि आपके जीवन में खुशियां आने वाली हैं। ऐसे वक्त में जब कोई व्यक्ति किसी के बारे में सोचता है तो वह चीज जल्दी ही उसे मिलने की उम्मीद होती है। छठवां संकेत, अगर आपके घर में अतिथि का आगमन होता है, घर में चांदी और सोने जैसी चीजें आती हैं, पूजा की थाली में चंदन या फूल गिरता है, आपको आरती करते वक्त ऐसा प्रतीत होता है कि ईश्वर आपको देखकर मुस्कुरा रहे हैं, तो यह बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। यह सभी संकेत आपको आपके आने वाले अच्छे समय के बारे में बताते हैं। सातवां संकेत, अगर आपको शाम के समय दूध या जल से भरा पात्र किसी के द्वारा मिल जाए या फिर कोई आपको मिठाई दे, तब आपको समझ जाना चाहिए कि आपका भाग्य खुलने वाला है। आठवां संकेत, अगर सुबह सुबह आप घर से किसी अच्छे काम के लिए निकलते हैं और आपको साधु, संत या पुजारी का आशीर्वाद मिल जाता है या गौ माता के दर्शन हो जाते हैं, तो यह संकेत यह दर्शाता है कि आप जो भी काम करने के लिए घर से निकल रहे हैं वह काम आपका जरूर ही पूरा हो जाएगा और इस काम में सफलता जरूर मिलेगी। तो मित्रों, यह थे वह आठ संकेत जिनकी मदद से आप अपने आने वाले शुभ समय के बारे में अच्छे से जान पाएंगे। बस आपको उन संकेतों को समझने की आवश्यकता है। अगर आपको यह वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर करें और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।